तो जिन्होंनी चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका दिल से धनेवाद थैंक यू सो मच तो रिडिंग है करंट फिलिंग के लिए उनकी टु डिपस्ट फिलिंग आज के लिए वो जानने कोशिश करते हैं reading general है, collective है, please इस बात का ध्यान रहे, request है तो reading start करते हैं with a positive note कि आज की उनकी feelings क्या है आपके लिए प्लेंग के ओपर focus किजे उनका हसना मुस्कराता चेरा याद किजे उनका नाम दो रहे तीन बार साद्बार आपके आसपास मुझे आपके आसपास है ना कोई energy है जो आपके लिए ना negative सोचती है जानके या अन्जानिम से कलीग आपके workplace पे कोई है या फिर neighbor है और या फिर कोई इनसान है जो आपको रोज देखता है रोज देखता है रोज मतलब एक दिम रेगिलर्ली देखता है और पता है और खास करके हमारी इनकी true deep feeling के बारे बात हो रही है तो ऐसा लग रहा है कि specially आप जिनसे प्यार करते हो आप किसी relation में हो उस चीज का उनको एसास है या पता है उसकी वज़े से उनको जादा तकलीफ है जादा तकलीफ है इनको जो इनसान है वो इतनी जलस एनरजी क्रियेट कर रहा है अन्जाने में सही है जानकर कि उसकी वज़े से आपके लाइफ में थोड़ा अजीब निगटिव असरक पढ़ रहा है और आपको इस बात का अंदेशा तक नहीं है क्योंकि आपको पता ही नहीं कि कुछ ऐसा हो भी रहा है आपको सिफ इतना पता रहे कि आपको अचनक से जो एक निगटिव फील होता है एक ना किसी की वाइब फील होना वह वाली चीज है बट कुछ आसपास से निगटिव फील होता है कि कुछ अलग एनरजी है बट क्या ह कौन है कैसे है वो आपने कभी सोचा ही नहीं है और आपको पता नहीं कि क्या चीज चल रही है लेटर एल लेटर भी प्रमिनेंटली फील हो रहे हैं लेटर सी मुझे ज़्यादा दिख रहा है आधा चांद, क्रिसेन मून ये एनर्जी काफी साथ प्रमिनेंट है इनकी इमोशन में हर चीज न मुझे आधी आधी फील हो रही है अधूरा, आधा ये वर्ड मुझे ज़्यादा फील हो रहा है इनके और आपके बीच में डिफरेंसेस हैं एज के हो सकते हैं, सोच के हो सकते हैं ये दो चीज मुझे बहुत ज़्यादा फील हो रही है एज और सोच, एक कोई और डिरेक्शन में सोचता है हमेशा या उनकी सोच वैसी है, आपकी सोच ऐसी है और एज की बज़े से, इनसान ये एक लेवल पे सोच ही नहीं पा रहा है एक लेवल पे अभी तक नहीं है एक एमोशन से प्यार है, ये दोनों के बीच में कावन है कितना भी हो, प्यार वही है लेकिन जो प्रैक्टिकल लेवल पे होना चाहिए उसमें ही चीजे मात खा लिए आपके कुछ एक्सपेक्टेशन से और इनके कुछ एक्सपेक्टेशन से वो मैच ही नहीं हो पाते मान लिजे कि मैरिज कमिट्मेंट की बात है तो इनके कुछ अपनी सोच है, अतने प्रॉब्लम से मजबूरिया है और आपकी अपनी सोच है अपनी सोच है, तो ये सारी चीजे नहीं मैच ही नहीं हो पाती इनको ऐसा लगता है कि आपस नहीं समझते और आपको ऐसा लग रहा है कि ये नहीं समझते एक और जगा इस रिष्टे में इंबालन्स है वो है प्यार के मामले में, emotions के मामले में, दुनिया के लिए आप लाग practical इंसान सही, कामियाव इंसान सही, सब कुछ है आपके पास, यह इतना strong हो सकते है, beautiful हो सकते है, handsome हो सकते है, financially well off हो सकते है, strong हो सकते है, मतब लोग मानते हैं, यह लोग देखते हैं, इतनी आपकी energy powerful होने के बाउजद भी, इस इंसान के सामने आपकी energy, रूख जाती है, यह जूख जाती है, इस बात के लिए न, कभी-कभी आपको न, universe से गुसा आता है, universe पे गुसा आता है, कभी-कभी, या पहले रताता हो, बट है तो सही, नाराज की है, universe से, ऐसा के विए है, प्यार में imbalance है, और खास करके, कैसा है न, कि यह प्यार आपकी तरफ से ज़्यादा है, या अभी तक ज़्यादा है, इनको मौका ही नहीं मिला, और मौका ही नहीं मिला, यह सब चीज समझने का, या फिर यह एकसेप्टी नहीं करें, यह जवाब पी लो, एकसेप्ट नहीं करें, कि यह आपसे उतना प्यार करते हैं, और कुछ है, आप लोग का सेप्रेशन है, या भी तक जगड़े चल रहे हैं, या और्गिमेंट चल रहे हैं, कुछ पॉइंट पर नहीं आर पा रहे हैं, लेकिन जैसे मैंने कहां कि, एकसेप्ट पर कमिट्मेंट है, तो आनी रहे हैं मिलाब की एक पॉइंट पर, कि चलो, यह बात पर सोच लेते हैं, तो ऐसा लग रहे हैं कि, आपके anxiety बढ़ती जाती है, आपका irritation बढ़ते जा रहे है, आपका गुस्सा बढ़ते जा रहे है, लेकिन ये इन्सान ने वो decision नहीं ले पा रहा है, ये सोच नहीं रख पा रहा है, आज तक ऐसा होता आ रहा है, या आप भी भी ऐसा हो रहा है कि, इनके लिए दुनिया पहले है, दुनिया जो उनकी है, ये इनसान मुझे से लग रहा ना, अपनी दुनिया में प्रायरिटी देने वालों में से है, जिसे कि पैरेंट्स है, जो फैमिली बनाई है, वो है, अपना दुनिया है, करियर है, फाइनसे से, उसको, like social है, मेरा status है social, म लोगों को क्या जवाब दूंगा, ये दूंगी, ये उनके लिए ज़्यादा माइने रखता है, और आप completely opposite है, कि आपके पास सब कुछ होते हुए भी, या आप सब कुछ छोड़ सकते है, इनसान के लिए, इस इनसान के लिए, इतनी आपके ताकत है, दुनिया से लड़ सक पर हो, लेकिन ये ही सब चीजे quality ना, इन में या तो बहुत कम है, या तो नहीं के बराब, इस बात का दुख है ना, आपको, आपको ही पता होगा कि इस बात से कितना दुख होता है, कि जिस इनसान को आप इतना दिल से, इतना तड़प के चाहते हो, वो इनसान, आपके लि नहीं ले सकता, नहीं हो सकता, मुझे अभी इनसान है ना, कफी जादा struggle में दिख रहा है, struggle, emotions को accept करने की, खुद का जो controlling situation है, उससे बहाँ निकलने की, एक मतलव जटपटाठ है निकलने की, या फिर ऐसा है कि, किसी चीज से बाहर निकलने कोशिश कर रहे, like, control हो, खुदकी emotions हो, acceptance हो, किसी चीज से बाहर निकलने कोशिश कर रहे, महला, वो अपने situation में एक suffocation फील कर रहे, उस suffocation से बाहर निकलना चाहते है, नमबर टू मुझे रिफ्लेक्ट हुआ है बार-बार अगें सेवन नमबर भी दिख रहा है थ्री नमबर भी मुझे बार-बार दिख रहा है और थर्ड पार्टी इश्यूस है न वो है, स्टॉंग है जो भी अब तक हुआ है अगर प्रॉबल्म हुआ है या फिर अब तक प्रॉबलम अगर सॉल नहीं हो रहा है तो थर्ड पार्टी की वज़े से ही चीजें रुपी हुए ऐसा मुझे फिल हो रहा है फोर नमबर उनका हो सकता है birth number, life path number और मुझे Z letter दिख रहा है Z I don't know for strong the reason आपके person की I think six finger हो सकती है जो छेंग लिया होती है हो सकती है, अपता नहीं क्यों अच्छानक से मुझे feel हुआ, A letter हो सकता है उनका R हो सकता है R मुझे नहीं यहां पर इसा feel हुआ कि आप लोग के बीच में ना union तो होगा, लेकिन यह तो होता ही भी है, लेकिन situation में कौफी ज़ाद ना होता है नहीं होता है या फिर बनते-बनते बात बिगड जाती है, या फिर वो आते भी है, थोड़ा बात होती है यह सारी चीज़े नहीं हो पा रही है काफी अर्से से नहीं हो पा रही है या जब भी हो रही है तो ऐसे ही हो रहा है मुलब आते हैं, जाते हैं या फिर बस बात करते हैं लेकिन कुछ, एक strong actions होता है नहीं हो पा रहा है नहीं हो पा रहा वो जो एक अननाफ situation जो फीर हुए रहे ने मुझे, वो काफी हद तक ऐसा है ना, कि ये काफी हद तक आपके हाथ में है, आपकी healing कही न कहीं रुकी हुए, क्योंकि इनकी तरफ है ना healing वगरी सब चीजे पता ही नहीं है, वो इनसान बस अपनी कर्म जिये जा रहा है, फिर वो क्या वोगना हो, experience करना हो, चलो ये है, वो है, और एक तरफ आप है, जो अंजाने में सही, आपको जैसे कर्मों का हैसा सुना, ये क्या है, वो क्या है, healing क्या है, वो सब चीज का हैसा सुना तो चल रहा है, लेकिन एक वक्त आता ना कि आप परेशान हो जाते हैं, कितना करें कुछ हो नहीं रहा है, ना ये अरे ना कुछ life में अच्छा हो पा रहा है, stability फिल हो रहा है, चलो मैं अपने life में अखेला हूँ या अकेली हूँ तो तभी में शान्त हूँ, खुश हूँ, ये stage नहीं आ पा रहा है, तो मुझे लगता है कि अगर in that case, अगर आपको ऐसा लग है ना वो नहीं है, क्योंकि ये इंसान को वो अर्सास ही अभी तक नहीं हो पा रहा है, so healing must for you वाली चीज फिल हूँ है, जितना आप शान्त हो जाएंगे ना, शान्त, और उसके बाद manifestations होंगे, उसके बाद वो सोच बदलेगे ना, बहुत फरक पड़ता है, बहुत फरक वो कोई और चीज नहीं दे सकती, harmony, power mental conflict resting tonight patience, so, यहां पर ऐसा है कि, patience बहुत ज़रुई है, patience, strength, inner strength, इस इंसान के जिंदगे में ने कहा ना, एक mental conflict, जीट सा खिचा, मिलोगे कि किसी चीज से बहार नहीं करना चाहते है, वो है mental conflict, समझ नहीं आ रहा है, क्या है, accept करना है, नहीं करना है, कैसे होगा, feel तो होता है, कैसे करें, और यहां पर ऐसा लग रहा है, उनकी भी healing required है, अलग तरीके से होती है, बट required है, यहां पर इख रहा है कि union, मैंने कहा ना, union तो होगा, यही, यही type की images मेरी candle wax में बनी है, अलग अलग तरीके से, जैसे birds joint होए हो, कोई गले लगा रहा है, कोई साथ में dance कर रहा है, य इनकी जब एक inner strength कहते है, वो जब जागेगी, इनको भी awareness होगा कि yes, यह connection क्या है, वो चीज तभी आप दोनों की इच्छा पूरे करेगी, कि हमें साथ होना है, harmony in relationship, हमें साथ होना है, so यह आपको strongly manifest करते है, इसलिए तो आपको feel होता है, और जो मैंने negative energy feel की है, वो different है, इन इनकी energy ना completely समझ में आती है, कि यह बैसे dreams और वो सब चीज feel होता है, उनका नाम देखना है वो अलग चीज है, बट यहाँ पर manifestation energy वो बहुत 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 है, और जो negative energy आपके पर काम करी है, वो भी बहुत बहुत है, तो आप नजर लगने के जो पाय है, वो प्लीज कर सक है, और patience, patience बहुत जरूरी है, और healing बहुत जरूरी है, healing बहुत जरूरी है, advice, see, क्या है, friendship and union, joy and contentment, so, जैसे मिने feel किया, union होगा ही, और होता ही आया है, बट उसमें नो एक stability missing है, वो तभी होगा, और ये joy and contentment, वो जो एक fulfilling है ना, मलब वो जो stability, वो जो healing आप में जब होगी ना, एक तो पहले आप अपने अप में complete feel करोगे, और जब वो इंसान आएगा, वो feel करेगा कि वो अलगी zone में है, वो आप से फिर वो attract मी होगा, वो attach हो वो मुझे जिसे feel हो रहा है, तो ये थी reading, I hope आपका कुछ guidance मेली हो, like, share, subscribe करना ना भूले, personal reading के लिए link डिस्रिप्शन बॉक्स में है, please कोई fake comment कर जवाब ना दे, thank you viewers, thank you viewers, thank you viewers